जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 7 नवंबर और 8 नवंबर 2022 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दोनों दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। आपकी शिक्षा कैसी होगी, आपका पारिवारिक जीवन कैसा होगा, प्रेम जीवन कैसा होगा, व्यवसाय कैसा चलेगा, दुकानदारी कैसी चलेगी और इन दो दिनों में जो इतने बड़े बदलाव होने वाले हैं उनका प्रभाव कैसा आपके जीवन पर होगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। अगर आपने हमारे दूसरे चैनल AapkiAstrologer को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए अब इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र, योग के बारे में जान लेते हैं। तो 7 नवंबर का दिन सोमवार का दिन है, सप्ताह का पहला दिन, शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और अश्विनी नक्षत्र रहेगा। इस दिन सिद्धि नाम का योग बना है जिसके स्वामी भगवान गणेश होते हैं, जिसके हिसाब से ये दिन काफी शुभ दिन आपके लिए रहेगा। चंद्रमा मेष राशि में पहुंच चुके हैं और राहु के साथ युति कर रहे हैं। सूर्य तुला राशि विशाखा नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन रवि योग भी रहेगा और अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर तैतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक। अब 8 नवंबर की बात करते हैं जो बहुत बहुत अधिक महत्वपूर्ण दिन है। ये मंगलवार का दिन है और कार्तिक पूर्णिमा है। कार्तिक पूर्णिमा अपने आप में विशेष होती है हर चीज के लिए। भरणी नक्षत्र रहेगा, व्यतिपात नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा मेष राशि में राहु के साथ हैं, सूर्य तुला राशि विशाखा नक्षत्र में। सर्वार्थ सिद्धि योग पूरा दिन बनेगा। अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर तैतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक। तो ये हमारी ग्रहों की स्थितियां हो गई हैं। अब इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे ये जो दो दिन है ये आपके लिए कैसे रहेंगे। पहले हम बात करेंगे 7 नवंबर के बारे में। तो 7 नवंबर स्वास्थ्य के लिहाज से आपके लिए बड़ा अच्छा दिन रहेगा, क्योंकि इस दिन आपकी ऊर्जा का स्तर काफी अच्छा होगा जिसे आप अपने कामकाज में अच्छे से लगाएंगे। यानी एनर्जी जब आपके पास होती है, अगर आप उसे अच्छे काम में लगाएं तो वो बेनिफिट देने वाली होती है, और अगर आप एनर्जी को बेकार में ही जाने दें तो कोई फायदा नहीं, फिर आप आलस में भी पड़े रह सकते हैं। तो इस दिन अगर आप निवेश करने के लिहाज से आज सोच रहे हैं तो आपको बस होशियारी दिखानी होगी, बड़ी सावधानी से निवेश करना होगा जो आपके लिए अच्छे रिजल्ट दे। पारिवारिक सदस्यों के साथ सुकून भरे और शांत दिन का आनंद उठा पाएंगे। अगर कुछ लोग या कोई आपका दोस्त भी हो गया परेशानी लेकर आपके साथ आता है तो उसकी परेशानी को जरूर सुने। अगर आप उसे सुलझा सकते हैं तब भी और नहीं सुलझा सकते हैं तब भी, लेकिन परेशानी जरूर सुने, इससे उन्हें काफी अच्छा लगेगा और अपने आपकी जो मानसिक शांति है ना वो बरकरार रहेगी।
इस दिन प्रेम जीवन के मामले में कहें तो ऐसा समय रहेगा कि फूलों में ज्यादा रंग दिख सकते हैं। आपके आसपास सब कुछ चमका चमका दिखेगा। प्रेम जीवन के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। इश्क का सुरूर आपको महसूस होगा। और अगर हम ऑफिस की बात करें तो सहकर्मियों के साथ और वरिष्ठों के पूरे सहयोग के चलते आज आपका कामकाज तेज रफ्तार भी पकड़ेगा। जो भी आपसे मिले उसके साथ विनम्र और सुखद व्यवहार करना है। बहुत कम लोग हैं जिनके पास आकर्षण जैसी चीज होती है। तुला राशि के जातकों में ये सबसे अधिक पाया जाता है क्योंकि ये शुक्र की राशि है। आकर्षण से भरपूर बातों में भी और आपके व्यक्तित्व में भी, जिससे प्रबल संभावना होती है कि लोगों को अपनी तरफ आप खींच सकते हैं। वैवाहिक जीवन आपका अच्छा रहेगा। पारिवारिक स्थितियां भी अच्छी हैं। धन संपत्ति के मामले में भी दिन अनुकूल बना हुआ है और धन व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी आज अच्छा समय रहेगा। आ, किसी की उचित सलाह लेने में बिल्कुल ना हिचकिचाएं। जब कोई सलाह दे तो बिल्कुल ना सोचें कौन आपको सलाह दे रहा है। कई बार कि एक छोटा व्यक्ति भी आपको बहुत बड़ी सलाह दे जाता है, इसलिए सबकी सलाह जरूर सुने, करें वो जो आपको उचित लगता है। यात्रा का योग है, यात्रा करना फायदेमंद भी रहेगा, लेकिन थोड़ा महंगा जरूर रह सकता है। एक चीज हमेशा याद रखें कि अपने दाम्पत्य जीवन में कभी भी बाहरी लोगों का हस्तक्षेप ना होने दें, क्योंकि वो आपके जीवन में कई तरह के कटु चीजें घोल सकता है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना होगा। कार्यस्थल पर भी स्थितियां जो है वो काफी बेटर बनती हुई दिखाई दे रही हैं। जमीन जायदाद से जुड़ा अगर कोई मामला सरकारी मामले में फंसा हुआ है आपका कोई काम, तो खुश हो जाइए, शुभ समाचार मिलने वाला है उस जमीन से संबंधित, जो आपके लिए आज के दिन को बना देगा, क्योंकि लंबे समय से ये विवाद चल रहा था जिससे आपको छुटकारा मिल सकता है। एक मानसिक शांति आपको मिल पाएगी, बहुत शांति मिलेगी। लेकिन फिर भी इसे पूर्ण जीत ना समझें तब तक जब तक कि चीजें आपको लगें कि बिल्कुल क्लियर हो गई है, तब तक बिल्कुल पूर्ण जीत ना समझें और कोई ऐसा खुश होकर यानी उस चीज को एंजॉय भी ना करें। बस ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। करियर के अगर हम बात करें, देखिए अगर आप अपने करियर की शुरुआत कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आपको खुद पर भरोसा करना होगा। उसके बाद आप जहां भी आप अप्लाई करेंगे या फिर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो कॉन्फिडेंट होकर जाएं बिल्कुल, तब जाकर आपके लिए स्थितियां अच्छी रहेंगी। भाग्यशाली होने का दिन है और भाग्यशाली ही रहेगा ये दिन आपके लिए। अब 8 नवंबर पर आ जाते हैं। 8 नवंबर का दिन बहुत उत्तम दिन है क्योंकि ये कार्तिक पूर्णिमा का दिन है। कार्तिक पूर्णिमा का दिन है जिस दिन सभी देवों का आशीर्वाद आप प्राप्त कर सकते हैं। भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी, भगवान शिव, इनका आशीर्वाद आप प्राप्त कर सकते हैं। इस दिन का महत्व और अधिक बढ़ गया है क्योंकि इस दिन इस वर्ष का अंतिम चंद्र ग्रहण भी है जो शाम के वक्त होगा। पूरा दिन सूतक रहेगा। सूर्य उदय के साथ ही शाम के वक्त इस दिन चंद्र ग्रहण होगा पांच बजकर बत्तीस मिनट से छह बजकर उन्नीस मिनट तक। इस दिन जो पूर्णिमा का दिन है वो भी दान पुण्य के लिहाज से बहुत अच्छा माना जाता है, उपायों के लिहाज से बहुत अच्छा माना जाता है और चंद्र ग्रहण तो खास तौर से दान पुण्य के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। तो सबसे पहली बड़ी चीज तो यह है कि इस दिन आप दान पुण्य का कार्य जरूर करें, कुछ ना कुछ जरूर दान करें, भूखे को खाना खिलाएं, किसी को वस्त्र दें, इस तरह का कार्य जरूर करें और जल्दबाजी में निवेश ना करें, इस चीज का भी ध्यान रखें। आज आप किसी तरह का भी निवेश ना करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। आ, खुद को आप प्रेम की खुमारी में जरूर महसूस कर सकते हैं, यानी प्रेम जीवन के मामले में आज काफी अच्छा समय रहेगा और कोई बड़ा निर्णय भी आज आप ले सकते हैं। अगर सास ससुर को लेकर आपके मन में कोई तनाव चल रहा था तो आज वो कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। अविवाहित लोगों के लिए आज सगाई की डेट फाइनल हो सकती है, तो उसके लिए भी आज का दिन काफी अच्छा अनुकूल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आज कई मामलों में शानदार दिन रह सकता है, जैसे आप कहीं से ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, धार्मिक गतिविधियों से जुड़ सकते हैं। मेष राशि में चंद्रमा है और चंद्र ग्रहण भी है आज, लेकिन कुछ ऐसी चीजें होंगी जो सकारात्मक रहेंगी, जैसे अपने रिश्तों में सकारात्मकता रहेगी, प्रियजनों के साथ गुणवत्तापूर्वक समय बिता पाएंगे। सर्वश्रेष्ठ परिणाम चाहते हैं तो शाम को आप किसी ऐसी चीजों की योजना बनाएं, जब ग्रहण होगा तब आप पूजा पाठ में लगे रहें। पूजा पाठ का मतलब है मंदिर में पूजा नहीं करनी है, मन ही मन मंत्र का जप करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जप कर सकते हैं, चंद्र के मंत्र का जप कर सकते हैं, या जो आपका इष्ट देव हैं उनका आप जप कर सकते हैं। ये आपके लिए उस मंत्र को सिद्ध करने का समय होगा, तो इस कार्य को जरूर करें। दोनों दिन आपके लिए काफी उत्तम रहेंगे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।